नमस्कार दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे 99 Submission YouTube चनल को और बैल अकन पर दबाकर पाईए लेटेस अबडेट की जानकारी आज आपको एप्सन प्रिंटर एल अलेट जरिफाव कैसे इनिस्योसिन करते हैं आपको सिखना जा रहा हूं सर देखिए सर यह नए प्रिंटर है तो नए प्रिंटर में इसमें पॉली बैक सार जितने भी रहते पुरे निकाल देंगे ठीके सर और इसमें आपको जितने भी ब्लू टेस दिख रहे हैं सारे के सारे निकल देंगे अब जितने भी ब्लू टेप्स ते सारे सारे के सारे में निकल दे निकल चुका हूं अभी ठीके सर अभी हम क्या करेंगे हम कलर हुआ जिसको इंग डालेंगे सर यह देखिए सर कभी भी धाल रखें सर यह सी एम वाई एलम एलसी बीके वाई रहता है यह एक कलर पोड़ी सब से हमको कलर उसमें डालना पड़ता है सर अब को ठीक है सर पहले हम डालने जारे सी वाले कलर है यह जो कलर कोड़ है सर सी एम एलम एलसी एलम बीके वाई ठीक है सर एक कलर कोड़ी सब समको डालना होता है ठीक है सर अब में पहले सी वाला कलर डाल रहा हूं अब कर दो को कि अब कर दो कि अब देखें सर यह नेटन सुपलमेशन का ब्रेंड यह पिगमेंटिंग के ठीक है सर में एंजन्ड एंप कलर एठेक है यह हम इसमें डाल देंगे कि यह दिखें यह दिखें यह यह दिखें यह एलम का एलम है लाइट मेजन्डा अब हम डालने जारें एलसी डाल रहा है एलसी मतलब लाइट सैन कि यह सबसे हमको डालना होता है कि यह जो कलर ब्लैक है सर तो ब्लैक कलर में बीके लिखा हुआ है बीके में सबसे लास्ट वाल अप्सने वाइट सब्सक्राइब कर देंगे जितने भी क्याप से कि प्रोस करका हम जैसे चेवे से सेटिंग इसको पर देंगे इंक कैसे डालने का तरीक आपको बता दियों सर अभी हमेंसा याद रखिए सर जिये जाना होते हैं पूर्डवी स्कूर अपको सारे इंक लेवल एक इसमें इंक लेवल आपको मालूपद देंगे यादि यादि आपको खतम हो गया तो इंक इसको बन सकते हैं ठीक है केसा कि अब हम क्या करें फिल इंद गरसें के बाद में जब इसको अनकर हो गें तो आपको आपको यह ब्लिकिंग होगा, वो देखे सर, सर लैक्स ब्लिकिंग हो रहे आपको, थोड़े दिर के बढ़ आपको यह ट्रॉप को बटन जो दिख रहा है ना, वो ब्लिकिंग होगा, यह दिखिए सर, यह पावर का बटन जो ब्लिकिंग हो रहा है, और ड्रॉप का बटन जो ब्लिकिंग हो रहा है, इसको कह करेंगे, तीन सेकंड तक दबक रखेंगे, जब तक इसका हैड़े मूव नहीं होगा, तब तक दबक रखिए सर, जब एक बर मूव हो गया, तब इसदर से छोड़ देंगे, ठीके सर, अभी एक आदे गंटे तक आप इंक चार्जिंग करना होते है सर, इसको, एक आदे गंटे के बाद इंक चार्जिंग होने के बाद है न, जो ड्रॉप का बटन ब्लिक हो रहा है, वो ब्लिक होना बंद ह हो जाएगा, बाद में आपको पाउर के बटन ही ब्लिक होगा, यह इसका टाइमिंग होगा, इंक चार्जिंग का आदर गंटा आपको 20 मिनिंट आपको छोड़ना पड़ेगा सर, इंक चार्जिंग के लिए, देखिए दोस्तों, अभी जो इंक प्रोसेस अभी खतम हो चु इधर वे इंक पूरा के पूरा इंक चार्जिंग गया है, ऐसका अंदर इसका मतलब गया मतलब इंक चार्जिंग ठोपर ले हो चुका है, ठीक है सर, देखिए इस राभी के एक अगर यस USB के पर इंडर के साफ चार्ट कर देंगे, अ जर्ट कर देंगे, इस रागे से यह वी लोडिंग ओरे इसको यह कर देंगे आई एग्री लेसंस एग्रिमेंट नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे इसको कर देखें सर अभी फिनिस होगे अभी पूरा के बस्ट खत्म हो चुका है अभी हम सीडियल के अट्र राइवे सारी इंस्ट्र भी करती है और देखें सर इदर आओगे डेवेसं प्रिंटर में जोगे विवेसं में जाओगे पंट्रोल पेनल में जाओगे इसको पर अब करते नहीं चालंगे तर आपको इदर कॉंड सा प्रिंटर आपको बलिंक ओ रहा है और उसको दो अब निकालाए पुरा पूरा ने झालंस में जाओगे स्चिक्जिनिकाल्ट यह निकाल देखें यह आपका प्रोपर ले निश्टल हो चुक है और इंचार्जिंग भी प्रोपर ले हो चुक है आप सर्थ हमको सारे कलर सही से आरहे के चेक करने कि हम क्या करेंगे राइट लिक करके प्रिंटिंग प्रिफरेंस में जाएंगे अब मेंडेंस में जाएंगे इतर नोजन चेक करेंगे भी ञाएं प्रिंट निकल देंगेर प्राम निकल देंगे शुआ यथे भी तिसर इकक हमी कि यह दिखी ऐसे आपका सारे क्लव से बड़ा आचुका है डिखें सीम का सी का पुर के लाइनिक पूरा करग के लिए आ रहा है एम का बी लिए को पर आधर इलम के बहुंत दो कि सही हा रहे है और बर्लक के या रहे है इसका मतलल हमको फुलि आप छासे अच्छासे जा आप से हमको इंटरिम हो चुक है सर तो सब्मीशिन करी है अलाग अलाग है देखेगा कि आप का कि आप होग अपर यह देखेसर यह सब्मीशिन पेपर है हमको यह हम किसी भी आइटेम पर हम नाइलाड पर पॉलिष्टर पे किसी राइटम पे उसको साव में प्रिंट करका हम निकल सकते हैं यह जो है मंटी कलर वाला है